Hello friends, welcome to my YouTube channel online study with Sheetal. तो आज के इस वीडियो में हम coding decoding के पार्ट टू को देखेंगे। पार्ट वन में हमने पढ़ा था based on alphabetic letter, based on number और बेस्ड ऑन लेटर नंबर। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डिकोडिंग, कंटिन्यूइंग कोडिंग और वर्ड कोडिंग। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे हम डिकोडिंग। डिकोडिंग भी कोडिंग की तरह ही होती है। जो पैटर्न कोडिंग के लिए यूज़ किया था उसी पैटर्न को हम डिकोडिंग के लिए भी यूज़ करेंगे। तो चलिए इसके क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है हमारा, गोल्ड को एफ एन के सी के रूप में लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में बी एच एम सी को कैसे लिखा लिखा जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन इसमें दिया गया है गोल्ड का एफ एन के सी और बी एच एम सी का हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम हमने बताया कि डिकोडिंग को भी कोडिंग की तरह ही करते हैं। तो कोडिंग को हमने टू टाइप से किया था, एडिशन एंड सब्सट्रैक्ट के रूप में एंड अपोजिट अल्फ़ाबेटिक लेटर के रूप में। तो सबसे पहले देखते हैं हम एडिशन एंड सब्सट्रैक्ट के रूप में। तो यदि हम जी में माइनस वन करेंगे तो हमारा एफ आ जाएगा। इसी प्रकार हम ओ में माइनस वन करेंगे तो हमारा एन आ जाएगा। एल में यदि हम माइनस वन करें तो हमारा के आ जाएगा। इसी प्रकार यदि डी में भी हम माइनस वन करेंगे तो हमारा सी आ जाएगा। इसी पैटर्न को हम बी एच एम सी में भी यूज़ करेंगे, लेकिन इसमें माइनस वन नहीं करके प्लस वन करेंगे। प्लस वन क्यों करेंगे? क्योंकि इसमें इसमें डिकोडिंग को कोड कोडित किया गया और इसमें कोड दिया हुआ है और हमें डिकोड निकालना है। तो इसमें हम वी में प्लस वन करेंगे तो हमारा डब्लू आएगा, और एच में प्लस वन करेंगे तो हमारा आई आएगा, और एम में प्लस वन करेंगे एन आएगा, सी में प्लस वन करेंगे तो हमारा डी आ जाएगा। ये हो जाएगा हमारा विंड। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ए। तो नेक्स्ट है हमारा कि यदि किसी सांकेतिक भाषा में मेरठ को B N I B G F कहा जाए तो उसी सांकेतिक भाषा में L H E O W V को क्या कहेंगे। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसमें दिया गया है कि मेरठ को V N I V G F कहा गया है और L H E O W V का हमें निकालना है। सबसे पहले देखना है हमें एम, एम से वी कैसे आया, अपोजिट भी नहीं है और ऐड करेंगे तो हमें ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो हम देखेंगे एम, एम का कहीं अपोजिट दिख रहा है हमें एन। हमें पता है कि एम का अपोजिट होता है हमारा एन, तो यहाँ पे ये ऐसे किया गया है कि एम का अपोजिट एन, ई का अपोजिट हमें वी होता है तो ये वी हो गया।
इसी प्रकार यहाँ यहाँ पर भी किया गया है कि ई का अपोजिट वी, आर का अपोजिट आई, यू का अपोजिट एफ और टी का अपोजिट जी। तो इसी पैटर्न को हम इसमें भी यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स, अपोजिट अल्फ़ाबेटिक लेटर हमने पार्ट वन में बताए थे आपको कैसे याद करने हैं और उसकी उसमें ट्रिक भी बताई गई थी। तो फ्रेंड्स, इसी पैटर्न को हम इसमें भी यूज़ करते हैं। तो देखते हैं, सबसे पहले करते हैं हम एल। एल का अपोजिट होता है हमारा ओ, तो यहाँ पे लिखेंगे हम ओ। एच का अपोजिट होता है हमारा एस, तो यहाँ पे आएगा एस। ई का अपोजिट होता है हमारा वी, डब्ल्यू का अपोजिट होता है डी और बी का अपोजिट होता है ई। तो इसका आंसर होगा हमारा सॉल्व। तो हमारा ऑप्शन होगा सी, सी ऑप्शन होगा हमारा सही। तो चलिए अगले पैटर्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा कंटिन्यूइंग कोडिंग। कंटिन्यूइंग कोडिंग में क्या होता है? कंटिन्यूइंग कोडिंग में होता है कि इसमें किसी वर्ड की कोडिंग अदर वर्ड से की जाती है और इस अदर वर्ड्स की कोडिंग दोबारा से किसी अन्य वर्ड से दोबारा की जाती है, तो इसे बोलते हैं हम कंटिन्यूइंग कोडिंग। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमारा रेड, रेड को इसमें लिखा गया है पिंक और पिंक को लिखा गया है ऑरेंज। तो सबसे पहले एक वर्ड लिया है इन्होंने और उसकी उसको कोड किया अदर वर्ड से, पिंक से, और पिंक को दोबारा यूज़ किया, दोबारा इसकी कोडिंग की ऑरेंज से। इसको कहते हैं हम कंटिन्यू कोडिंग। तो इसके बेस पे हम देखते हैं क्वेश्चन कैसे आता है। चलिए चलते हैं। तो क्वेश्चन है हमारा, यदि किसी सांकेतिक भाषा में लाल को पीला, पीले को गुलाबी, गुलाबी को हरा, हरे को नारंगी, नारंगी को नीला, नीले को बैंगनी कहा जाता है तो इंद्रधनुष के मध्य वाला रंग कौन सा होगा? फ्रेंड्स, चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें देखना है कि इंद्रधनुष में कितने कलर होते हैं। तो आपको पता है इंद्रधनुष में सेवन कलर होते हैं। वो कौन-कौन से होते हैं, चलिए देखते हैं। तो हमारे कलर होते हैं ये। फ्रेंड्स, ये कलर की शॉर्ट फॉर्म है। तो हमें सबसे पहले इसमें पूछा है इंद्रधनुष के मध्य वाला रंग। तो मध्य वाला कलर कौन सा होगा? तो मध्य वाला कलर होगा हमारा जी। जी की फुल फॉर्म होती है हमारे ग्रीन। जी का मतलब होता है हमारा ग्रीन कलर होगा। तो फ्रेंड्स, इसमें पूछा गया है कि उसको कोडित करना है हमें। तो ग्रीन का कोड इसमें क्या दिया हुआ है? हरे को कहा गया है इसमें नारंगी। तो आंसर हो जाएगा इसका नारंगी। तो ऑप्शन है हमारा डी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी सांकेतिक भाषा में भारत को चीन, चीन को श्रीलंका, श्रीलंका को अमेरिका, अमेरिका को रूस, रूस को ईरान, ईरान को जापान, जापान को जर्मनी कहा जाए तो विश्व का कौन सा एकमात्र देश दो महादेशों में? तो हमें सबसे पहले देखना है कि विश्व का ऐसा कौन सा देश है जो दो महादेशों में एक है।
तो हमारा जो देश है वो है रूस। रूस एक ऐसा एकमात्र देश है जो दो महादेशों में है। कौन-कौन से महादेश हैं वो? यूरोप और एशिया। यूरोप और एशिया दो ऐसे महादेश हैं जिनके, जिनका एकमात्र जो देश है वो रूस है। तो इसमें रूस का कोड किया गया है ईरान से, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ईरान। तो आंसर है हमारा इसका ईरान, क्योंकि रूस को कोडित किया गया है ईरान, और रूस ही एक ऐसा एकमात्र देश है जो दो महादेशों में एक है, और यही इस क्वेश्चन में पूछा गया। तो आंसर होगा हमारा सी। नेक्स्ट है हमारा वर्ड कोडिंग। वर्ड कोडिंग क्या होता है? मान लो आपके पास कोई वर्ड है जैसे food, food and eat. Food and eat को कोडित किया गया है फाइव एंड सेवन और दिया गया है फ्रॉम और फूड, और इनको कोडित किया गया है सिक्स एंड फाइव से, और आपसे पूछा गया है कि फूड, फूड को कोडित, कोडित कीजिए। तो आप कैसे करेंगे? तो इसमें फूड का दिया गया है, फूड दोनों में दिया गया है और उसका कोड दिया गया हमारा फाइव, तो आंसर हो जाएगा फाइव। फ्रेंड्स ये बहुत सिंपल है। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन है हमारा, किसी सांकेतिक भाषा में रन वेरी फास्ट को थ्री एट नाइन और कम बैक फास्ट को फोर सिक्स नाइन और रन एंड कम को थ्री एट फोर से व्यक्त किया जाए तो कम के लिए किस अंक का प्रयोग किया गया है? चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें कहा गया है रन वेरी फास्ट को three eight nine, come back fast को four six nine, run and come को थ्री एट फोर, और पूछा गया है कम के लिए किस अंक का प्रयोग किया जाएगा। तो फ्रेंड्स कम इसमें भी दिया गया है और कम इसमें भी दिया गया है, तो इसे फोर से कोडित किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा फोर, ऑप्शन हो जाएगा A. A is correct answer. Friends आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और शेयर भी करना, और यदि आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है, coding and decoding का पार्ट वन नहीं देखा है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर इसकी लिंक है, तो आप वहाँ से उसे देख सकते हैं।